घूमने फिरने के शोकीन लोग ऐसी जगों की तलाश करते हैं जो काफी अश्चरेजनक हो अगर आप भी उन्ही में से एक हैं तो आज हम आपको एक ऐसी चटान के बारे में बताएंगे जो दुनिया की सबसे उंची होने के साथ साथ समय के साथ साथ रंग भी बदलती हैं विश्व की सबसे बड़ी चटान और श्रेलिया के उत्री शेतर में स्थित है ऐसा माना जाता है कि ये एक बहुत बड़ी जील में स्थित एक विशाल का चट्टान लाखो वर्ष पुर एक प्राइदीग था पहले इसे आईरस की चट्टान कहा जाता था लेकिन वर्तमान में इस चट्टान को उलूरू नाम से जाना जाता है दुनिया की है सबसे बड़ी चट्टान आउस्ट्रेलिया के उत्तरी शेतर में उलूरू नामक मैदान से 348 मेटर की उचाई पर है यह चट्टान को 9 किलोमेटर के घेर में स्थित है इसकी खोज साल 1870 में डव्यू जी गोस्य नामक अंग्रेज यात्री ने की थी और इसका नाम उस्ट्रेलिया के ददकालिन प्रिधान मंत्री हेंरी आईरस के नाम से आईरस रोक रख दिया गया था इसकी विशेष्टा यह है कि सूर्योदे और सूर्यास्त के समय इसका रंग जलते हुए कोले की भाती लाल हो जाता है और चट्टान भूरे, नारंगी, लाल, हलके बैंगनी और चमकीले रंगों में परिवर्तित होती है वग्यानिकों के अनुसार रंग बदलने वाली उल्लूरू नामक चट्टान का निर्मान लगभग 300 लाख साल पहले जलवायू की स्थिती और पृत्वी में बदलाव के कारण हुआ था उनके अनुसार यह दरसत एक बहुत वड़ी चट्टान का हिस्सा है जो लगभग 5.2 किलोमेटर के शेत्रफल में फैली हुई है यह चट्टान आरकोस की बनी है जो की फिलासपा, कारिटस, रेज के गण, मिट्टी, लोहोक साइट और अन्ये छोटी चट्टानों का मिश्र की बना बनान आरकोस के लिया करे नंस्तुटान आरकोस की बनान आरकोस की बनान आरकोस